माँ लक्ष्मी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। हिंदू धर्म में गरुड़ पुराण को बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। गरुड़ पुराण में जीवन में सत्कर्मों और उसके परिणामों को विस्तार से बताया गया है। जो व्यक्ति गरुड़ पुराण की नीतियों का पालन करता है, उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए गरुड़ पुराण के अनुसार हमें कौन-कौन काम करना चाहिए। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि व्यक्ति को अपनी आमदनी का कुछ हिस्सा दान ज़रूर करना चाहिए। जो लोग ऐसा नहीं करते हैं, उनसे माँ लक्ष्मी नाराज़ हो जाती है और उनकी आर्थिक स्थिति खराब होने की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए अपने आय का कुछ हिस्सा ज़रूर दान करें। जिनके घर में महिलाओं का सम्मान होता है, उनके घर माँ लक्ष्मी स्वयं वास करती है। लेकिन जिनका व्यवहार महिलाओं के प्रति बुरा और गुणहीन रहता है, माँ लक्ष्मी उनके घर की चौखट पर आकर भी वापस चली जाती है। इसलिए स्त्री का अगर सम्मान कीजिएगा तो माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी गरुड़ पुराण के अनुसार। जिस घर में नाजायज रूप से धन आता है, अनैतिक रूप से धन आता है, वहाँ लक्ष्मी का वास नहीं होता। इन पैसों से कुछ समय तक ही लोभ को शांत किया जा सकता है, लेकिन लंबे समय के लिए इसके कारण समस्याएँ ही उत्पन्न होती है। इसलिए धर्म और सत्य के मार्ग पर चलकर धन कमाने वाला व्यक्ति ही सभी सुखों का भोग करता है और ऐसे व्यक्ति पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहती है। गरुड़ पुराण के अनुसार जो व्यक्ति बड़े बुज़ुर्गों माता पिता का सम्मान नहीं करता है, उन्हें दुख पहुंचाता है, ऐसे घर में माँ लक्ष्मी कदम भी नहीं रखती है। साथ ही ऐसे घर में धन की समस्या सदैव बनी रहती है। इसलिए घर और समाज में बड़े बुज़ुर्गों का सम्मान करें और उनकी सेवा करें। अगर गरुड़ पुराण के इन नियमों का अगर आप पालन कीजिएगा तो आपके घर में सदैव माँ लक्ष्मी का निवास होता होगा और घर धन वैभव से भरा रहेगा।